दोस्तों आज के इस वीडियो में जानेंगे इंटर फेरेंसेस इन दी थिन फिल्म इंटर फेंस के बारे में हम लोग इचले वीडियो में पर चुके हैं कि हम लोग बताएंगे इस वीडियो में इंटर्फेरेंस इस इंदी थीन फिल्म पले हम लोग थीन फिल्म को यहां ड्रॉख करते हैं यह हम लोगे थीन फिल्म है इसके रिफ्रेक्टिव इंडेक्ष्ट मियू है तिकनेश्टी है कि माल लीजिए दोस्ते कोई सोर्स यहां एस फॉल कर रही है कि यहां सोर्स ऐसे दोस्ते जो कि फॉल कर रही है यह हम लोग मान सकते हैं एक मोनो क्रॉमितिक लाइट को हम लोग करवा रहे हैं कि थीन फिल्म पर तो इस पर कुछ इसका रिफ्रेक्टेट बात इधर आएगा दोस्तों और इसका कुछ reflected बात इधर के बर चल जाएगा फिर यह यहां आएगा तो बाहर भी निकलेगा इसी डारेक्शन में फिर इसी तरह इसका कुछ इधर reflected होगा फिर यह सेम इसी तरह इस बात में चल जाएगा यह इधर से आएगा और यह प्रोसेस लगातार चलते रहेगा यह प्रोसेस कभी भी खत्म नहीं होगा इस तरह से कुछ पाट इधर आएंगे कुछ पाट फिर से इधर जाएंगे इस तरह चलते रहेगा तो हम लोग दोस्तों कुछ पाइंट्स को इसमें चुनेंगे ताकि हम लोग इंटर्फेरेंट्स इंथी इन फ्लिम मेजर कर सकते हैं पारले हम लोग देखेंगे यहां ए देते हैं बी सी पारले नॉर्मल ड्रो कर लेते हैं इस पर हम लोग नर्मल ड्रॉ कर लिए इस पर भी कर लेते हैं इसमें भी कर सकते हैं लेकिन हमको से पहीं पॉइंट्स को देखना है cm इसको यहां से एक हम लोग पॉइंट ड्रॉ करेंगे जो पर्पेंडिकुलर हो जिसका हम लोग नाम देदेंगे एं यह रिफल रिफ्लेक्टेड पात आरवन रेव से यह आर्टुम माल देए इसको यह दोस्तों लोगा यह पाट है यह फिल्म पाट है थिन फिल्म अब देखते हैं कि रिफ्लेक्टेड सिस्टम में कौन-कौन सा पॉइंट है रिफलेक्टेड सिस्टम में रिफलेक्टेड सिस्टम में हम लोग देखते हैं कि हमलो का पॉइंट अरवन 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 और सिर्टू है सिर्टू तो इसका हमलो पाट डिफ्रेंट्स निकालेंगे पातव एबीसी एबीसी इन फिल्म माइनेस पातव एएर पातव एर बोले तो जो रिफलेक्टेड हो रहा है तो हम लोग रिफ्लेक्टिव इंडेक्स म्यू है म्यू दे दिया है पातव एबीसी इन फिल्म तो एबीसी कम लोग लिख सकते हैं एबी प्लस पीसी माइनस पातव एर पातव एर इस पॉइंट कम लोग मानेंगे दोस्तों यहां गौर कहने वाली बात है देखें एबी और बीसी जो है यह दो भाग में बटा हुआ हूँ भी एकवल बटा हुआ है हमलोग मान सकते हैं कि एबी बराबर आँ बीसी यह हम लोग लिख सकते हैं एबी बराबर टू टाइमस भीसी माइनस अ है कि इसको हम लोग माल लेते हैं एक्वेशन वान दोस्तों गौर से देखिए यहां बी-सी और ए-ए-ए-ए-फिगर में हम लोग देखेंगी बी-सी और ए-ए-ए-ए-न निकाल परले हम लोग यहां ट्रॉ कर देते हैं यहां रिफ्लेक्टिव है यह रिफ्लेक्टिव है यह हैं इंसिदें्ट यह इंसिदेंट है को बी-सी और ए-ए-न निकालने के लिए हम लोग पर ले क्वसर उसका बद साइन अर्न निकलना पड़िगे को आधि साइनार अट से बने से एन निकलना और तो हम लोग भी कि अधनाम. कोशार इन ट्रिंगल्स बिसी निकालने के लिए दोस्तों हमें लोकों ट्रिंगल्स यूज करना पड़ेगा BMC का कोशार कोशार में क्या हता है परपेंडिकुलर ने स्वरी बेस बाइपोटोनियस तो बेस हम लोग का इसमें हो गया BM बाइपोटोनियस BC BM को हम लोग मान सकते हैं T क्योंकि यह आप देख सकते हैं ठिकनेस T है तो BC BMT हो गया इसको हम इधर लाएं कोशार को हम लोग लिख सकते हैं स्याकर टी स्याकर यह हम लोग का इकवेशन टू अब इसी तरह हम लोग निकाल लेंगे इंट्रिंगल्स AN स्वरी ANC साइनाई बराबर इसमें पर्पेंडिकुलर बहर पुटनियस AN बाई AC हम लोग दोस्तों फिगर तरफ देखेंगे AC AC को हम लोग लिख सकते हैं AC is equal to AM plus MC लिख सकते हैं क्योंकि AC का ही दो टूबडा भाग है AM और MC तो इस तरह लिखेंगे हम लोग AN AM plus MC अब साइन है दोस्तों हम लोग जानते है रिफ्लेक्टिव इंडेक्स बराबर होता है साइन है आइ साइन आर तो साइन आई बराबर हम लोग क्या लिख सकते हैं कि यहां बराबर हम लूग लेख सकते हैं मियू इन्टू है तो हम लोग अब कर सकते हैं क्या है कि परले हम लोग एन को इधर ले आते हैं कि ए एन कि ए एम एम सी और साइन तो साइन के बराबर हम लोग इतना लिख सकते हैं कि में साइनर इक्स को एक्वेशन थाड माल दी है ठीक है दोस्तों कि अब हम लोग देखते हैं एम और एम सी फिगर पर फिर से गवर फर्माते हैं ए एम और एम सी दोस्तों देखें ए एम और एम सी इसको निखालने के लिए लोग दो ट्रिंगल्स लेना पड़ेगा ए एम बी और बी एम सी लेंगे और एम बी लेंगे तो हम लोगों को एम और एम सी दोनों निखल जाएं तो लेते हैं दोस्तों कि इन ट्रिंगल्स कि इन ट्रिंगल बी एम सी इसमें टैन आर बराबर होता है दोस्तों बेस बाई पर्पेंडिकुलर तो कि थेहीं, टैनल बर अबरू, पर्पेंडिकुलर बिले पर्पेंडिकुलर आपिकुलर आपिकुए, ग इसद टे एड कि आगे, पर्पेंडिगुलर बाइबेस तो अम लोग लिख सकते हैं कि को एएम बराबर बी म टेन आर बी एम को उलोग परले मान चुके हैं क्या तो हम लोग लिख सकते हैं T 10R इसको इक्वेशन फॉर्थ माल लेते हैं अब ट्रिंगल्स BMC में उसी तरह 10R इसमें भी पर्पेंडिकुलर भाई बेस BM तो इसको भी उसी तरह T यहां MC और BM को तो हम लोग T मान चुके हैं तो MC बराबर हम लोग लेख सकते हैं T 10R इसको इक्वेशन 5 दे देते हैं अब इक्वेशन 5 और 4 को इक्वेशन 3 में सेट करते हैं तो हम लोग को मिलेगा A N बराबर 2 T 10R मू शाइनर इक्वेशन हमको 6 दे देते हैं अब इक्वेशन 6 और इक्वेशन 2 को पूट करते हैं इक्वेशन 1 क्योंकि BC लोगा BC और यहां A N और हम लोग निकाल चुके N तो हम लोगा पूट कर देंगा दोस्तें अब पुके विए लोगा अब लोगा पूट करते हैं अब लोगा इक्वेशन 6 और 2 इक्वेशन 1 then we get amlokamillel path difference mu to bc amlokaniklai t secar minus an amlokaniklai to mu t 10R sign हम लोग यहां से 2 muti को को मल लेंगे 2 muti शयकार को लिख सकते हैं 1 by cosar और यहां से लोग लिख सकते हैं इसको sign square लोग इसको यहां लिख सकते हैं सुरी दोस्तों गलती होगे हैं sign r है यह sign r होगे तो हम लोग को यहां मिल देगा sin square r by cos r अब हम लोग इसको lcm लेंगे तो मिल जाएगा 2 muti 1 by sin square r by cos r इसको हम लोग mathematical calculation करेंगे तो हाज आएगा हम लोगा cos r path difference is equal to 2 muti of cos r यह बहुत important है दोस्तों path difference जो आगे हम लोगे बहुत सारे formula में यह derivation में काम हैंगे अब दोस्तों हम लोगे देखेंगे है path difference का क्या असर पढ़ता है जब इस पे additional path difference जोडता है अब देखेंगे जब आएगे झाब ठीभाए सबस्तों इस बडिखेंगे